Ajay Devgn and भगवान शिव का कनेक्शन टोटली एंडलेस है। Ajay Devgn का love towards Lord Shiva is truly endless. अगर हम Ajay Devgn की मूवीज में लॉर्ड शिवा का कनेक्शन ढूंढेंगे तो इजीली मिल जाएगा। First of all Ajay Devgn की ओमकारा मूवी, फिर शिवाय एंड अब Bholaa। फिर उसके बाद आप Ajay Devgn की इंस्टाग्राम फीड देखोगे तो आपको वहीं पे भी लॉर्ड शिवा दिखेंगे। Ajay Devgn की चेस्ट पे भी लॉर्ड शिवा का टैटू बना हुआ है। मतलब Ajay Devgn की मूवी शिव से कनेक्टेड होती है तब इमोशन उनके अंदर से आते हैं। रिसेंटली Ajay Devgn की Bholaa मूवी Prime Video पे रिलीज हुई।
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है।
ए, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना।
हाँ okay, let's start from the story. हम सब जानते हैं कि Bholaa is Officially Remake of South movie KAITHI, तो मूवी की स्टोरी टोटली सेम है। अगर आपने वो मूवी देखी है तो हाँ, आपको कुछ नया नहीं लगेगा, बट मूवी देखने में मजा आएगा। ये सोचकर आप मूवी को छोड़ मत देना कि KAITHI देखी है तो Bholaa नहीं देखते हैं। Specially in talk Ajay Devgn की direction, camera work, movement, intention from the music, that was perfect. Movie की पूरी स्टोरी का सेटअप बस 24 घंटे में खत्म हो जाता है। मूवी की स्टोरी रात को शुरू होती है एंड सुबह तक तो खत्म भी हो जाती है। पूरी की पूरी मूवी जंगल एंड police स्टेशन दोनों के आसपास घूमती रहती है। थोड़ी सी मूवी में Bholaa की बैक स्टोरी भी दिखाई गई है। जब Bholaa की बैक स्टोरी दिखाई जाती है तब से ही हम Bholaa के कैरेक्टर से काफी अच्छी तरीके से कनेक्ट कर पाएंगे। मूवी का विलन स्पॉइलर नहीं होगा, अभिषेक बच्चन। Bholaa का कुछ कनेक्शन है पास्ट में अभिषेक बच्चन के साथ। ओरिजिनल विलन तो वही है बट उसको ज्यादा दिखाया ही नहीं गया, सिर्फ एंड में दिखाया जाता है। हाँ, नेक्स्ट पार्ट के लिए बचा के रखा है। अभी भी कुछ सवाल है, Bholaa के साथ क्या हुआ था कि वो डायरेक्टली स्टार्टिंग में जेल में दिखाया जाता है। जो कुछ भी Bholaa के साथ हुआ होगा वो Bholaa की पास्ट स्टोरी के साथ कनेक्टेड है। मूवी अभी भी बाकी है। एंड हाँ, एक का अप्रिसिएशन करना तो रह ही गया, एंड रियली वो भी काफी अप्रिसिएशन डिजर्व करता है। अरे भाई, ये ट्रक की बात कर रहा हूँ। Bholaa के जितने सीन मूवीज में है उतने ही सीन इस ट्रक के भी है, वो भी टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इतना अप्रिसिएशन तो बनता है। क्या मस्त काम किया है नहीं ट्रक ने।
मस्त जोक मारा रे, या हंस रे हलकट हंस।
And what's your thought on this? You can also share with me in comment box. And main thing, don't forget to subscribe.